vijay varma Bollywood के सेल्फ मेड एक्टर हैं। वैसे तो विजय एक बिजनेस फैमिली से बिलोंग करते हैं, लेकिन घर वालों के ऑपोजिट जाकर अपना करियर चुनना उनके लिए काफ़ी चैलेंजिंग था और फिल्मों में आने से पहले भी उन्होंने काफ़ी रिजेक्शंस को फेस करना पड़ा था। इस वीडियो में आप विजय से जुड़े पंद्रह ऐसे फैक्ट्स जानेंगे जो शायद आपने पहले नहीं सुने होंगे, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। नंबर वन, vijay varma काफ़ी यंग एज से ही एक्टर बनना चाहते थे, लेकिन उनके अंदर इतना कॉन्फिडेंस नहीं था कि किसी से बोल पाते। काफ़ी टाइम से उन्होंने जॉब वगैरह करने की कोशिश की, लेकिन उन सब में वो अच्छा नहीं कर पा रहे थे। विजय की फैमिली में कोई भी फिल्म इंडस्ट्री से बिलोंग नहीं करता, तो विजय चाहते थे कि इस इंडस्ट्री में तो मुझे काम करना ही है। तो जैसे तैसे vijay varma ने हैदराबाद में एक थिएटर ज्वाइन किया। नंबर टू, विजय ने एक दिन एफ टी I I Pune का ऐड देखा और ज्वाइन करने के बारे में सोचा और घर वालों से छुप के उन्होंने उसके लिए फॉर्म भी भरा, लेकिन पहली कोशिश में उनका सिलेक्शन नहीं हुआ। अगले साल दोबारा भरने पर फाइनली उनका सिलेक्शन हो ही गया। विजय ने कभी नहीं सोचा था कि अब उनको घर छोड़ना पड़ेगा। विजय के फादर उन्हें परमिशन नहीं देना चाहते थे क्योंकि वो चाहते थे कि विजय उनका बिजनेस संभाले। विजय के इस डिसीजन में उनकी मदर उनके साथ थी, लेकिन उनके फादर के ऑपोजिट होकर उन्होंने घर छोड़ दिया। और जब वो घर से निकल रहे थे तो आखिरी बार उन्होंने अपने फादर को कॉल किया। तब उनके फादर ने कहा कि मेरे घर आने से पहले तुम निकल जाना।
तो मैंने घर पे बोला कि मेरा एक मम्मी को बोला कि सिलेक्शन हो गया है मेरा इस एक एक्टिंग कोर्स के लिए और मुझे scholarship मिली है और वो लोग बुलाएंगे मुझे और मुझे रखेंगे। और तो उन्होंने कुछ दिन सोचा और बोला कि अगर तेरी करने की इच्छा है तो तुम जाओ, लेकिन फादर का परमिशन मुझे नहीं मिलेगा। तो मैं वेट कर रहा था, वो अपने बिजनेस बिजनेस ट्रिप पे बाहर निकले तो मैंने मम्मी को बोला कि मैं पीछे से निकल जाऊँ क्या? तो उन्होंने बोला कि हाँ। बैग पैक किया, निकल रहा था, रोना धोना चल रहा है घर पे। फिर मुझे लगा कि एक फ़ोन करना चाहिए फादर को निकलने से पहले, नहीं तो वो आएंगे और बोलेंगे कि कहाँ है और फिर किसी और पे फूटेगा सारा जो वोल्केनो है। <laughs> तो फिर मैंने फ़ोन किया, मैंने बोला कि मैं जा रहा हूँ, ऐसे मेरा एक एक्टिंग कोर्स में सिलेक्शन हो गया है और और दो साल के लिए जा रहा हूँ, मैं वापस आ जाऊँगा। तो बोले कि मेरे आने के पहले निकल जाना। <laughs>
और एफ टी I I की फीस भरने के लिए उन्होंने अपने दोस्त से हेल्प ली थी। नंबर थ्री, विजय चले गए एफ टी I I अपना कोर्स करने। दो साल का कोर्स करने के बाद जब वो मुंबई आ गए, वहाँ पर उन्होंने ऑडिशन देना शुरू किया। एक तो उन्हें मुंबई के रास्तों के बारे में इतना नहीं पता था और दूसरा वो रिजल्ट उनको नहीं मिल पा रहे थे। इसके बाद टॉम ऑल्टर, जो कि उनके एफ टी I I में एक इंस्ट्रक्टर रहे, उन्होंने विजय को एक प्ले में हिस्सा दिलवाया और विजय ने उस प्ले को करीब डेढ़ साल तक डिफरेंट डिफरेंट सिटीज़ में किया। इस प्ले को करने के दौरान कुछ कास्टिंग डायरेक्टर्स ने उनको ऑब्जर्व किया और उनको अपनी पहली फिल्म मिली जिसका नाम था चिटागोंग। इस फिल्म को नेशनल अवार्ड भी मिला था। नंबर फोर, अपनी स्ट्रगल के दौरान विजय को फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ता था और इस वजह से वो अपनी नीड्स को काफ़ी कम रखते थे।
पैसों के लिए विजय ने कुछ छोटे मोटे प्रोजेक्ट्स में काम किया था जिनमें उनका एक्सपीरियंस बहुत ही ज़्यादा ख़राब रहा था और उसके बाद विजय ने डिसाइड किया कि पैसे के लिए अब वो कोई भी ऐसे प्रोजेक्ट्स नहीं करेंगे जिससे उनके काम पर गलत इम्पैक्ट पड़े। और इसके बाद उन्होंने कभी ऐसे प्रोजेक्ट्स में काम नहीं किया, जैसा कि अब आप उनकी बेहतरीन काम को हर फिल्म में देख सकते हैं।
मेरे को लगा पकड़े गए तो कुछ एक्साइटमेंट रहेगा करके, लेकिन इधर तो पूरा मामला फुस दिख रहा भाई।
एफ टी I I ने एक शॉर्ट फिल्म बनाई थी और विजय को एफ टी I I के पास आउट होते ही इस शॉर्ट फिल्म में काम करने का मौका मिला। शॉर्ट फिल्म का नाम था फ्लाइंग हाई, जो कि साल दो हज़ार दस में आई थी। ग्यारह मिनट की शॉर्ट फिल्म में दिखाया जाता है कि कैसे एक गूंगा और बहरा बच्चा सर्कस चैंपियन बनने की कोशिश करता है और वो एक फॉर्च्यून टेलर के पास जाता है जो बच्चे की किस्मत को अनलकी बताती है, लेकिन वो अपनी लाइफ को बदलने में लग जाता है। नंबर सिक्स, विजय को ब्रेक मिला फिल्म चिटागोंग से। फिल्म की कहानी किस जगह की स्टोरी बताती है ये फिल्म के टाइटल से ही पता चल जाता है। ब्रिटिश इंडिया के दौरान चिटागोंग इंडिया का पार्ट हुआ करता, जो कि अब बांग्लादेश में है। फिल्म की कहानी इंडिया की लास्ट फ्रीडम चैप्टर से ली हुई है, जब इंडिया में भारत छोड़ो मोमेंट चला हुआ था। विजय ने इस फिल्म में झुमकू रॉय का कैरेक्टर प्ले किया है और उनके साथ रहे बेहतरीन एक्टर मनोज वाजपेयी, नवाजुद्दीन सिद्दीकी, राजकुमार राव।
ये सारा संघर्ष, लड़ाई फिजूल थी।
नंबर सेवन, इसके बाद विजय को पाक्या नाम के कैरेक्टर को प्ले करते देखा गया। साल दो हज़ार तेरह में रिलीज हुई इस फिल्म का नाम था रंगरेज, जहां पर दिखाया गया है कि कैसे तीन दोस्त अपने चौथे दोस्त की गर्लफ्रेंड को उससे मिलवाने के लिए सबसे भिड़ जाते हैं। वो उन्हें किसी तरह मिलवा देते हैं, लेकिन कुछ टाइम बाद वो दोनों अलग हो जाते हैं और उसके बाद जो होता है वो तो आप खुद फिल्म से पता कर सकते हैं, जो यूट्यूब पर फ्री में अवेलेबल है।
दोस्ती के लिए हमें ये करना पड़ेगा।
नंबर एट, इसके बाद दो हज़ार चौदह में Vijay film Gang of Ghosts में दिखे। वैसे तो ये फिल्म हल्की फुल्की कॉमेडी के अलावा ज़्यादा कुछ नहीं दिखाती, लेकिन विजय को इस फिल्म का मिलना उनको अपने करियर में मिली एक बड़ी अपॉर्चुनिटी थी। इस फिल्म में उनके कैरेक्टर का नाम रॉबिन हुड्डा है।
दोबारा कैसे देगा?
नंबर नाइन, साल दो हज़ार सोलह में विजय को मौका मिला अनिरुद्ध रॉय चौधरी द्वारा डायरेक्टेड फिल्म पिंक में काम करने का। फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर बेहतरीन रिस्पॉन्स दिखाया था। इस फिल्म में विजय को अमिताभ बच्चन, तापसी पन्नू जैसे बेहतरीन एक्टर्स के साथ काम करने का चांस मिला। वैसे तो विजय को इस फिल्म में most hated character Ankit Malhotra का रोल मिला है, लेकिन उनकी एक्टिंग इतनी लाजवाब है कि वो पूरे कैरेक्टर में घुसकर प्ले करते हैं। अगर आपने फिल्म पिंक देखी है तो आपको विजय को अंकित मल्होत्रा का कैरेक्टर प्ले करना कैसा लगा, comment सेक्शन में ज़रूर बताइए।
ख्याल रखो, हाँ, और सेफली घर पहुंच जाना, और घर पहुंच के ना मेरा वो वाला काम कर देना। आपको फोन पे जो बोला था ना मैंने, बताया तो था।
नंबर टेन, उसी साल विजय को एक और बेहतरीन action crime drama Monsoon Shootout में देखा गया, जहां उन्होंने आदि नाम के एक पुलिस कैरेक्टर का रोल प्ले किया है। चलिए आपको इस फिल्म की खास बात बताते हैं। जब आप YouTube पर इसका ट्रेलर देखते हैं तो दिखाया जाता है कि आदि को एक थीफ सस्पेक्ट, जो कि होते हैं नवाजुद्दीन सिद्दीकी, उनको शूट करना होता है, पर वो कंफ्यूज हो जाता है कि शूट करूं या नहीं। लास्ट में आपको ऑप्शन दिया जाता है कि आप होते तो क्या शूट करते या नहीं। अगर आप शूट करते तो उस कंडीशन में क्या होता, अगर आप शूट नहीं करते तो उस कंडीशन में क्या होता। इसके लिए उन्होंने दोनों कंडीशंस पर वीडियो बनाया हुआ है। फिल्म को बेहतरीन रिस्पॉन्स मिला था। क्या आदि थीफ सस्पेक्ट को शूट करता है या नहीं, ये तो आप इस फिल्म को देखकर ही पता कर सकते हैं, जो यूट्यूब पर भी फ्री में अवेलेबल है। नंबर इलेवन, साल दो हज़ार सत्रह में विजय को एक ऐसी फिल्म में काम करने का चांस मिला जिसके बारे में बहुत ही कम लोग जानते हैं, जो कि एक अंडररेटेड फिल्म रही है। फिल्म का नाम है रागदेश। भारत की आज़ादी के ट्रू इवेंट्स पर बेस्ड फिल्म है, जो आपको मोटिवेट करते हुए आपके रोंगटे खड़े कर देगी। ये फिल्म अभी तक किसी भी प्लेटफॉर्म पर अवेलेबल नहीं है। हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं, अगर आपको इस फिल्म के किसी भी प्लेटफॉर्म पर होने का पता चलता है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में सभी व्यूअर्स के लिए ज़रूर बताइए।
बोला भाई ये केस आप कांग्रेस के लिए नहीं, सुभाष बोस के लिए लड़िए।
Lieutenant Gurbaksh Singh Dhillon, Captain Shah Nawaz Khan.
Number twelve, दो हज़ार सत्रह में विजय ने तेलुगु फिल्म्स में डेब्यू किया। फिल्म का नाम था M C A middle class Abbayi, जो कि एक एक्शन कॉमेडी फिल्म है। विजय ने इस फिल्म में वारंगल शिवा नाम के एक विलेन का कैरेक्टर प्ले किया है।
ఉన్నా. మరి ఇది చేస్తే నేను గెలుస్తానా?
नंबर थर्टीन, दो हज़ार अठारह में विजय ने टीवी सीरीज में डेब्यू किया। सीरीज का नाम था फ्रेंड्स रीयूनियन गोवा, जहां पे चार दोस्त कॉलेज के बाद इकट्ठा होते हैं, ड्रिंक करते हैं और कॉलेज की बातें करते करते कुछ अजीब घटनाओं को याद करते हैं और अपने अंदर छुपे डीमन को फेस करते हैं। इस सीरीज को आप यूट्यूब पर फ्री में देख सकते हैं।
ये इधर उधर क्या देख रहा है? यार क्या अजीब से सवाल है तुम लोगों के, जिसको देखो अजीब अजीब सवाल लेके यहाँ चला। पकड़ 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 पकड़।
नंबर फोर्टीन, इसके बाद विजय को फिल्म माउंट और गली बॉय में देखा गया। फिल्म गली बॉय के बाद विजय का करियर सच में बहुत ऊपर लेवल तक पहुंच गया था। मोइन के कैरेक्टर में विजय को बहुत ज्यादा पसंद किया गया और उनके वायरल हुए वीडियो जहां पर वो बड़े बड़े वाव वाव वाला रैप करते हैं, इस वीडियो ने विजय को बहुत ज्यादा पॉपुलर कर दिया। इससे पहले यूट्यूब पर विजय के दो तीन इंटरव्यू ही थे, लेकिन फिल्म गली बॉय के बाद विजय को बहुत सारे मीडिया चैनल्स ने बुलाकर उनका इंटरव्यू कराया और उनकी लाइफ जर्नी के बारे में बातें की। इसके बाद विजय को super thirty, ghost stories, Baaghi three, Bamfaad, Yaara और हुड़दंग नंबर फिफ्टीन, विजय ने अब तक चार वेब सीरीज की हैं, जिसमें a suitable boy, Friends, reunion Goa और सबसे ज़्यादा पॉपुलैरिटी जिस वेब सीरीज से विजय को मिली Mirzapur two. Lesser known facts. Number one, ये बात बेहद कम लोग जानते हैं कि vijay varma ने सबसे पहले ऑडिशन थ्री इडियट्स के लिए दिया था जब वो एफ टी I I में कोर्स कर रहे थे, पर इस ऑडिशन में उनको रिजेक्ट कर दिया गया था। नंबर टू, एक इंटरव्यू में विजय ने बताया कि फिल्म इंडस्ट्री में आने से पहले उन्होंने कुछ प्राइवेट जॉब्स की थी। उनमें से एक जॉब थी कॉल सेंटर, जहां पर उन्होंने ट्रेनिंग के दौरान इंग्लिश सीखी थी। विजय का कहना है कि उन्हें जॉब से ज़्यादा ट्रेनिंग में ज़्यादा दिलचस्पी है। नंबर थ्री, विजय को घड़ी कलेक्ट करने का बहुत शौक है। उनके पास एक पुराना विंटेज कलेक्शन है जिसमें कैसियो और एच एम टी की वॉचेज हैं। विजय के पास एच एम टी का पायलट मॉडल है जिसको जवाहरलाल नेहरू ने स्पेशली एयरफोर्स के लिए बनवाया था। ये बहुत ही हिट वॉच है और आम लोगों को इतनी आसानी से नहीं मिलती। नंबर फोर, फिल्म पिंक की शूटिंग के दौरान जब vijay varma ने पहली बार अमिताभ बच्चन को देखा तो अमिताभ बच्चन ने उनसे हाथ मिलाया और कहा, hello, I am Amitabh Bachchan. इसके बाद विजय कंफ्यूज हो गए कि अब क्या बोले और उन्होंने अमिताभ बच्चन को thank you बोला। विजय ने अपने इंटरव्यू में बताया कि मैं बहुत ज़्यादा नर्वस हो गया था जब उन्होंने मुझसे आकर हाथ मिलाया। नंबर फाइव, विजय को दो हज़ार उन्नीस में twenty sixth Screen Awards best supporting actor film Gully Boy के लिए और साल दो हज़ार बीस में sixty fifth Filmfare Awards best supporting actor Gully Boy के लिए नॉमिनेट किया गया था। इस वीडियो के लिए सिर्फ इतना ही। हमें उम्मीद है विजय से जुड़ी ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी फीडबैक या आपके व्यूज़ शेयर करने हैं तो comment सेक्शन में ज़रूर बताइए, हम सबकी कमेंट्स पढ़ते हैं। ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के लिए जुड़े रहिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके। And finally thank you so much for watching.